Hello everyone, welcome to P Mathematics. इस वीडियो में हम दिसंबर 2015 में Linear algebra से ये क्वेश्चन आया है पार्ट सी का, इसका सॉल्यूशन देखेंगे। और अगर आपको सॉल्यूशन समझ आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और channel को subscribe करें। अब हम स्टार्ट करते हैं। देखिए question, let V be the vector space of polynomials over R of degree less than or equal to n. For px equal to a0 plus a1x plus up to an x की power n in V, define a linear transformation T V to V by T px equal to a n plus a n minus 1x plus up to a0 x की power n. Then चार ऑप्शन है, बताने कौन कौन से ऑप्शन करेक्ट होंगे। पार्ट सी से आया हो तो एक से ज़्यादा ऑप्शन भी करेक्ट हो सकते हैं। फर्स्ट में है T is one one, second T is onto, third T is invertible and fourth determinant of T equal to plus minus one. देखिए कैसे सॉल्व करेंगे। हमारे पास यहाँ पे दिया हुआ है वी क्या है, vector space of polynomials over R of degree less than equal to n. And polynomial किस तरह से डिफाइन है, a zero plus a one x plus up to a n x की पावर एन। एंड एक linear transformation डिफाइन है we to we. अब देखो जब भी हमारे पास linear transformation इस तरह से डिफाइन हो जिसमें डोमेन एंड को डोमेन सेम हो, तो ये जो टी होता है ये क्या होता है, linear operator होता है। अब हमारे पास ये डिफाइन है T P x equal to a n plus a n minus one x plus up to a zero x की पावर एन। Then देखो हम पहले तो ये कंडीशंस जानते हैं। If T V to V dash be a linear transformation then following conditions are equivalent. If T is invertible, मतलब देखो अगर टी वी टू we एक linear transformation दिया हुआ हो तो ये कंडीशंस जो होती है ये क्या होती है, इक्विवेलेंट होती है। T invertible, then T non singular, T is onto, T is one one, kernel of T equal to zero equal to nullity of T. जो कर्नेल होती है वो nullity होती है, मतलब dimension ऑफ कर्नेल वो क्या होती है, nullity होती है। अब हम क्या करते हैं, यहाँ से एन डिग्री का पॉलिनोमियल दिया हुआ है तो हम एन को क्या लेके चलते हैं, if n equal to three, तो हम पॉलिनोमियल थ्री डिग्री का कंसिडर करते हैं। थ्री डिग्री का पॉलिनोमियल हम कुछ इस तरह से लिखेंगे, a zero plus a one x plus a two x square plus a three x cube. Then यहाँ से इसके basis क्या हो जाएंगे, one x x square x cube, ये इसके basis होंगे। Then हमारे पास देखो ट्रांसफॉर्मेशन किस तरह से डिफाइन है, अगर पॉलिनोमियल एन डिग्री का इस तरह से हो तो हमने जैसे एन इक्वल टू थ्री लिया तो थ्री डिग्री पॉलिनोमियल लिया तो उसके लिए ट्रांसफॉर्मेशन क्या होगा, T P x equal to a n plus a n minus one x plus up to a zero x की पावर एन। Then अगर हम यहाँ से basis में से p x equal to one लें तो हमारे पास ट्रांसफॉर्मेशन क्या आ जाएगा, जब हम यहाँ पे क्या लेते हैं, पी एक्स इक्वल टू वन लेते हैं तो यहाँ से हमारे पास क्या आ जाएगा, कांस्टेंट, और कांस्टेंट के लिए हमें क्या मिल रहा है, ए जीरो एन इंटू में एक्स, एक्स की पावर एन। जैसे एन इक्वल टू हमारे पास थ्री है तो यहाँ पे हमें क्या मिलेगा, टी ऑफ वन क्या मिलेगा हमें, एक्स क्यूब। ठीक है, तो इसी तरह से जब हम यहाँ से p x equal to one लेते हैं तो हमें मिलता है एक्स क्यूब। जब हम T p x equal to x लेते हैं तो उस कंडीशन में हमें जो ट्रांसफॉर्मेशन मिलेगा वो मिलेगा एक्स स्क्वायर।
इसी तरह से जब हम एस एक्स स्क्वायर लेते हैं तो हमें ट्रांसफॉर्मेशन मिलेगा एक्स, जब एक्स क्यूब लेते हैं तो ट्रांसफॉर्मेशन मिलेगा वन, क्योंकि देखो यहाँ पे जैसे हम एक्स की पावर एन लेके चलते हैं तो उस कंडीशन में ट्रांसफॉर्मेशन क्या मिलता है, यहाँ पे कांस्टेंट के मल्टीप्लाई में ए एन, जैसे ए थ्री, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास ट्रांसफॉर्मेशन की वैल्यू आ जाएगी वन। अब देखो इसे हम क्या लिख सकते हैं, यहाँ पे सिर्फ एक्स क्यूब है तो एक्स क्यूब का कॉफिशिएंट वन है। अगर इस पॉलिनोमियल के जैसे लिखें तो हमारे पास यहाँ पे वन का कॉफिशिएंट ज़ीरो, एक्स का ज़ीरो, एक्स स्क्वायर ज़ीरो, सिर्फ एक्स क्यूब का कॉफिशिएंट है वन। तो हम इसे इस तरह से लिख सकते हैं zero dot one plus zero dot x plus zero dot x square plus one dot x cube. इसी तरह से इसे क्या लिखेंगे, zero dot one, zero dot x plus one dot x square plus zero dot x cube. इसी तरह से इनको लिखेंगे। अब इसके लिए जब मैट्रिक्स बनाएंगे तो मैट्रिक्स रिप्रेजेंटेशन हम किस तरह से लिखते हैं, ये जो कॉलम, ये जो रो में लिखी हुई वैल्यूज़ हैं इन्हें कॉलम के फॉर्म में रखते हैं। तो जो मैट्रिक्स बनेगी वो क्या बनेगी, ये सारे क्या हो जाएंगे, कॉलम के फॉर्म में आएंगे, जैसे ज़ीरो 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 वन, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ एक्स क्यूब का कोफिशिएंट वन है। फिर यहाँ पे एक्स स्क्वायर का तो ज़ीरो ज़ीरो वन ज़ीरो, फिर इसी तरह से ज़ीरो वन क्योंकि यहाँ पे एक्स का है, फिर ज़ीरो ज़ीरो, और यहाँ पे ये वाला कोफिशिएंट है तो वन ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो। इस तरह से कुछ मैट्रिक्स बन जाएगी। मतलब ये सारे क्या होंगे, कॉलम के फॉर्म में रखेंगे हम। तो हमें मैट्रिक्स कुछ इस तरह से मिली। अब ये जो मैट्रिक्स है ये परमुटेशन मैट्रिक्स है। परमुटेशन मैट्रिक्स क्या होती है, मतलब अगर हम कोई मैट्रिक्स रिप्रेजेंटेशन फाइंड करते हैं किसी linear transformation से, देन अगर कोई स्क्वायर मैट्रिक्स मिले जिसमें रो में और कॉलम में सारी एंट्री ज़ीरो, सिर्फ एक एंट्री वन हो, मतलब एक एंट्री क्या हो वो भी वन हो, सिर्फ वन के अलावा सारी एंट्रीज क्या हो, ज़ीरो हो। जैसे देखो इस रो में भी ये वन है, इसके अलावा सारी एंट्री ज़ीरो, इस कॉलम में भी ये वन है, बाकी सारी एंट्री क्या है, ज़ीरो है। तो इसकी डेफिनेशन क्या होती है, a matrix representation of a permutation, a square matrix with exactly one one one, मतलब एक, एक ही एलिमेंट होना चाहिए, वो भी होना चाहिए वन होना चाहिए in each row and column and all other elements are zero. सारे एलिमेंट बाकी ज़ीरो होने चाहिए और रो में भी सिर्फ एक वन एग्जिस्ट होना चाहिए, एक एलिमेंट होना चाहिए और वो भी वन होना चाहिए। तो ये एक परमुटेशन मैट्रिक्स है। और परमुटेशन मैट्रिक्स का ऑर्डर किस तरह से फाइंड करते हैं, ऑर्डर ऑफ सिग्मा वो किस तरह से होता है, मतलब पहले अगर हम इसका परमुटेशन लिखें तो परमुटेशन क्या होगा, देखो वन की इमेज फोर, सॉरी सिग्मा क्या जाएगा यहाँ से, वन की इमेज फोर, वन की इमेज फोर और यहाँ से फोर की इमेज वन, तो ये क्लोज साइकिल। फिर टू की इमेज थ्री, टू की इमेज थ्री और थ्री की इमेज टू, ये क्लोज साइकिल। और इसका ऑर्डर कैसे फाइंड करते हैं, ये, ये किस लेंथ का साइकिल है, टू, और ये भी टू लेंथ की साइकिल है। देन ऑर्डर ऑफ सिग्मा क्या होती है, एलसीएम ऑफ, एलसीएम ऑफ इनका जो लेंथ होती है। तो यहाँ पे एलसीएम आ जाएगा टू और टू का। तो टू और टू का एलसीएम क्या हो जाएगा? टू हो जाएगा। देन यहाँ से ऑर्डर ऑफ सिग्मा आ गया हमारे पास टू। अब देखो हम जानते हैं कि कोई भी परमुटेशन मैट्रिक्स होती है उसका determinant क्या होता है, आइदर वन और माइनस वन। किसी भी परमुटेशन मैट्रिक्स का जो determinant होता है वो या तो प्लस वन होता है या माइनस वन होता है, और वो किस पे डिपेंड करता है कि उसमें इंटरचेंज कितने हुए हैं। मतलब यहाँ पे अगर हम देखें तो इसका ऑर्डर है, ऑर्डर ऑफ सिग्मा है हमारे पास टू। इसका क्या मतलब है, यहाँ से हमें मिलेगा T square equal to identity. तो जो इसमें इंटरचेंज कितने हुए उन पे डिपेंड करता है इसका determinant. अगर इवन परमुटेशन है तो determinant प्लस वन होगा एंड अगर ओड परमुटेशन है तो determinant माइनस वन होगा। तो यहाँ से इसका determinant आ जाएगा हमारे पास plus minus one. Fourth option में तो यही दिया हुआ है determinant of T equal to plus minus one, तो यहाँ से फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो गया। अब देखो जो determinant मिला वो क्या मिला हमें, नॉन ज़ीरो। अगर determinant क्या हो, अगर प्लस वन हो या माइनस वन हो, कुछ भी हो इनमें से, तो प्लस वन माइनस वन इसका मतलब determinant नॉन ज़ीरो है। और determinant नॉन ज़ीरो इसका मतलब T invertible, T one one, T onto. यहाँ से जब हमने अभी स्टेटमेंट देखे थे, ये सारे स्टेटमेंट क्या होंगे, इक्वलेंट हो गए। तो टी इन्वर्टेबल भी होगा, नॉन सिंगुलर। इन्वर्टेबल और नॉन सिंगुलर का मतलब एक ही होता है। अगर determinant नॉन ज़ीरो हो इसका मतलब मैट्रिक्स क्या होती है, इन्वर्टेबल होती है, और इन्वर्टेबल को नॉन सिंगुलर बोलते हैं। और यहाँ से ऑन टू भी हो जाएगा और वन वन भी हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन के चारों ऑप्शन करेक्ट हो गए, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ, चारों ऑप्शन करेक्ट हो गए।